Hello students, this is Surbhi Tiwari and you are watching your favorite educational channel Magnet Brains, जहां पर हम आपको देते हैं 100% free quality education by our best teachers. Magnet Brains पर आपको दो चैप्टर्स के बाद किसी भी तरीके का पेड सब्सक्रिप्शन लेने की जरूरत नहीं है। मतलब दो चैप्टर पढ़ने के बाद आपसे फी की डिमांड नहीं की जाएगी। यहाँ पर आपको आपके CBSE, Hindi medium, English medium plus बहुत सारे राइटर्स का सॉल्यूशन प्लस एनटीएससी ओलंपियाड जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करवाई जाती है और किंडरगार्टन से क्लास ट्वेल्थ तक सभी क्लासेस के ऑनलाइन वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं class 6 का chapter science subject. Well, science के साथ साथ आपको बाकी के भी तो सब्जेक्ट्स पढ़ना है जो कि ज़रूरी है, तो वो रहे आपके ये सारे टीचर्स जो कि आपको मैथ्स, इंग्लिश, सोशल पढ़ाते हैं। इनका साथ होगा तभी तो आप होंगे कामयाब, या बोले हम कि हम होंगे कामयाब हमारे एग्जाम्स में। तो चलिए अब हम शुरुआत कर देते हैं हमारे चैप्टर नंबर 5 के, जो कि है separation of substances. हमने लास्ट क्लास में इसका क्या टॉपिक फिनिश किया था? हमने पढ़ा था एवोपरेशन के बारे में और कंडेंसेशन के बारे में। साथ ही साथ हमारे मन में एक सवाल था कि जो पहेली ने हमारे मन में डाल दिया था कि उसने क्वांटिटी ली सैंड की और सॉल्ट की, जो कि दोनों ही अलग-अलग थी, और उसे मिक्स कर दिया। लेकिन जब उसने एवोपरेशन किया तो उसने देखा कि जितना कंटेंट उसने सॉल्ट का मिलाया था उतना कंटेंट उसको वापस नहीं मिला। तो ऐसा क्यों? तो उसका आंसर आज के इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। So in chapter 4, okay, we found that many substances dissolved in water and form a solution. तो हमने देखा था कि बहुत सारी substances पानी में मिलते हैं और उसमें dissolved हो जाते हैं। We say that these substances are soluble in water, जिनको हम क्या कहते हैं कि वो पानी में सॉल्युबल रहते हैं क्योंकि वो आसानी से उसमें घुल जाते हैं। और जब भी कोई चीज़ उसमें सॉल्युबल होती है पानी के अंदर, तो क्या वो आपको दिखाई देती है? जी नहीं, वो पूरी तरीके से पानी में घुल चुकी होती है। That means उसमें सॉल्युबल होती है, इसीलिए वो आपको दिखाई नहीं देती। अगर मैं सॉल्ट को मिक्स करती हूँ तो वो उसमें सॉल्युबल है, लेकिन अगर मैं उसमें सैंड को मिक्स करती हूँ तो that means कि वो उसमें सॉल्युबल नहीं है, इसीलिए वो आपको पानी से थोड़ी अलग दिखाई देती है। So what will happen if we go on adding more and more of these substances to a fixed quantity of a water? देखिए यहाँ पे क्या बताया जा रहा है कि चलिए पानी में बहुत सारी चीजें घुलती है, बहुत सारी चीजें सॉल्युबल होती है, लेकिन अगर मैं किसी एक फिक्स क्वांटिटी में, फॉर एक फिक्स क्वांटिटी मतलब कि जिसको आप बढ़ा नहीं रहे हो, ठीक है। सो फॉर एग्जाम्पल हम यहाँ पर एक एग्जाम्पल ले लेते हैं फिक्स क्वांटिटी का।
हाफ ऑफ ग्लास, ठीक है, हाफ ग्लास ऑफ वाटर। हमने पानी लिया लेकिन उसको आधा फिल किया। अगर मैं क्या इस फिक्स क्वांटिटी में पहले एक चम्मच सॉल्ट डालूंगी तो वो घुल गया, दो डाला, तीन, चार, पांच, इस तरह से हम उसमें क्वांटिटी बढ़ाते गए तो क्या पूरा का पूरा सॉल्ट इसमें घुल जाएगा? ऐसा होता है क्या? नहीं। अब आपने देखा होगा कि कई बार आपने शक्कर को, शुगर को पानी में घुलाया, घोला होगा या उसको मिलाते हैं तो क्या पूरा का पूरा कंटेंट मिल जाता है? जी नहीं, ऐसा नहीं होता। थोड़े टाइम के बाद वो उसको घोलना बंद कर देता है, ठीक है। So you will need a beaker और a small pan, a spoon, salt and water. अब आपको एक एक्टिविटी करना है जिसमें आपको ये जो आंसर है वो मिल जाएगा कि अगर अपन ज़्यादा सब्सटेंसेस को मिलाते हैं तो वो उसमें पूरी तरीके से मिलते हैं या फिर नहीं मिलते हैं। सो, आपको क्या करना है, you will need a beaker और a small pan, a spoon, salt and water. Pour half a cup of water in a beaker. अब एक बीकर लेना है, उसमें आपको हाफ कप पानी जो है वो डाल देना है। हाफ कप मतलब थोड़ा ही पानी रहा होगा बीकर में। Add one teaspoonful of salt and stir it well until the salt dissolves completely. अब आपको एक टीस्पून फुल ऑफ सॉल्ट लेना है। सॉल्ट ले लिया आपने एक टीस्पून और उसको अच्छी तरीके से उसमें स्टेयर कर लीजिए, मिला दीजिए अनटिल द सॉल्ट डिसॉल्व, जब तक कि जो आपका सॉल्ट है वो पूरी तरीके से उसमें घुल जाएगा। Again add a teaspoonful of salt and stir well. अब फिर से आप एक और टीस्पून फुल ऑफ सॉल्ट लीजिए और फिर से उसको मिला दीजिए। Go on adding salt one teaspoonful at a time and stir. अब आपको क्या करना है, हर बार एक टीस्पून सॉल्ट लेना है और उसको आपको मिलाते जाना है, ठीक है। After adding a few spoons of salt, do you find that some salt remain undissolved and settles at the bottom of the beaker? क्या ऐसा होता है? तो जी हाँ, ऐसा होता है। हमने क्या किया, कम पानी लिया, अब वो उसमें जितना पानी के साथ घुल सकता था, पानी के साथ वो मॉलिक्यूल जो है सॉल्ट के, वो जितने मिल सकते थे वो मिल गए। अब आप और डाल ज़्यादा उसमें सॉल्ट को अगर घोलते जाओगे तो आप देखोगे, क्या देखोगे, आप ये देखोगे कि जो सॉल्ट का कंटेंट है वो नीचे की तरफ जमता हुआ दिखता जाता है। So if yes, this means that, ऐसा अगर हो रहा है तो इसका मतलब क्या, this means that no more salt can be dissolved in the amount of water we have taken. इसका मतलब जितना पानी आपने लिया है अब उसमें, मतलब हाफ कप पानी में उससे ज़्यादा जो आपका हाफ कप पानी में उससे ज़्यादा अगर आपने डालते जा रहे हो डालते जा रहे हो और उस टाइम के बाद जिसमें कि घुलना बंद हो जाए आपका सॉल्ट और नीचे जमना शुरू हो जाए, दैट मीन्स कि उसके बाद आप उसमें और सॉल्ट नहीं डाल सकते, ठीक है। So this solution is now is now said to be saturated. और इस तरीके के सॉल्यूशन को आप क्या कहोगे, सैचुरेटेड। तो हमने एक नया वर्ड यहां से सीखा है, क्या सीखा है, सैचुरेटेड।
जिसका मतलब क्या होता है? Saturated water का मतलब ये हुआ या सैचुरेटेड लिक्विड का मतलब ये हो गया कि जब आपने उसमें कोई particular content particular content for example जैसे सॉल्ट, जब आप उसके अंदर सॉल्ट को ऐड करते जा रहे हो, ऐड करते गए करते गए करते गए, लेकिन एक ऐसी कंडीशन आई जिसके बाद आप दोबारा उसमें लिक्विड को उसमें दोबारा आप और सॉल्ट नहीं डालोगे, तो वो कंडीशन जब लिक्विड में आप कोई चीज को डालते हो वो उसमें सॉल्युबल होती है, लेकिन कुछ टाइम के बाद वो उसमें सॉल्युबल ना हो, नीचे की तरफ वो इकट्ठा होना या स्टोर होना शुरू हो जाए, तो उस कंडीशन में ये जो लिक्विड है वो क्या कहलाता है? सैचुरेटेड, राइट। तो ये सैचुरेटेड वर्ड जो है ना, ये आप बहुत बार यूज करोगे, तो ये इसको सब चीजें जो अपन सिक्स क्लास में सीख रहे हैं ना साइंस में, ये सब कुछ आपको आगे काम आने वाला है। तो बहुत अच्छी तरीके से चीजों को याद करते जाएं। और, और अच्छी बात यह है कि आप एक अपना नोटबुक बनाएं जिसमें जितने भी वर्ड्स हम सीखते हैं ना डेली, उसको लिखते चलें। मैंने आपसे पहले भी कहा हुआ है। सो सैचुरेटेड वर्ड, ये जो सैचुरेटेड सॉल्यूशन है, इसका मतलब हम समझ चुके हैं। क्लियर है? So here is a hint as to what might have gone wrong when Paheli tried to recover large quantity of salt mixed with the sand. अब क्या हुआ होगा, देखिए क्या हुआ था। पहेली ने क्या किया था, लास्ट क्लास में मैंने आपको बताया था कि उसने एक पैकेट ले लिया सैंड का, पैकेट ले लिया सॉल्ट का और उसे थोड़े से सैंड में मिलाया, उसको पानी में घोला। सैंड को तो उसने अलग कर लिया, लेकिन जब उसने पानी को क्या किया, एवोपरेट किया, जैसे हमने एवोपरेट किया था लास्ट क्लास में, याद है, हमने उसको एक कैटल के अंदर रखा था, उसे आप बर्न कर रहे थे, नीचे से गर्म करते जा रहे थे, तो पानी जो है वो स्टीम के फॉर्म में बन रहा था, मतलब कि एवोपरेट हो रहा था। तो पानी एवोपरेट होता गया, होता गया, होता गया और सिर्फ सॉल्ट बचा। लेकिन उसने क्या देखा कि जितना सॉल्ट उसने डाला था उतना उसको नहीं मिला। तो ऐसा क्यों? क्योंकि उसने पानी की क्वांटिटी से ज्यादा सॉल्ट डाल दिया था, सैंड की क्वांटिटी वहां कम थी, तो वो जो सॉल्ट था वो सैंड में ही रह गया और इसीलिए सो कम सॉल्ट जो था वो पानी के साथ उसने एवोपरेट किया और उसको मिल गया। बाकी का जो सॉल्ट था उसने जित कम पानी में क्योंकि घोला होगा इसलिए वो वहीं रह गया। आई बात समझ में? So perhaps the quantity of salt was much more than that required to form a saturated solution. अब ये जो क्वांटिटी बनी थी जिसमें उसने सॉल्ट डाला था, जिससे सैचुरेटेड सॉल्यूशन बनना था, सैचुरेटेड सॉल्यूशन का मतलब जिसमें आप फर्दर और सॉल्ट अगर ऐड नहीं होता तो वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन कहलाता। तो ये जो आ, इसकी जो क्वांटिटी थी क्योंकि बहुत ज़्यादा थी सॉल्ट की, इसलिए वो पानी में उतना ही घुला जितना कि वो लिक्विड उसे घोल पाता, और जब उसने एवोपरेट किया तो उसे थोड़ा ही सॉल्ट मिला। आया बात समझिए? तो हमारा क्वेश्चन था ये, यहाँ पे हम समझ चुके हैं।
So the undissolved salt would have remained mixed with the sand and could not be recovered. तो जो भी undissolved salt था वो किसके साथ रह गया था? सैंड के साथ रह गया था और वो इसलिए वो रिकवर नहीं हो पाया, इसलिए वो जब उसे एवोपरेट कर रही थी तो उसको दोबारा वो नहीं मिल पाया। She could solve her problem by using a large quantity of water. उसकी प्रॉब्लम सॉल्व कैसे हो सकती थी? तो जब पहेली ने एक पैकेट सॉल्ट को डाला था तो उसको पानी भी उतना ही सारा चाहिए था, ठीक है, जितना क्वांटिटी डाल रही है उतना पानी उसको लेना था, जो कि उस पानी में पूरा का पूरा सॉल्ट अगर घुल जाता तो वो उसके लिए ठीक होता, लेकिन अगर थोड़ा ही पानी लिया है तो पूरा तो घुलेगा नहीं, और जब आप उस पानी को एवोपरेट करोगे तो कैसे मिलेगा सॉल्ट? इसलिए ज़रूरी है कि जितनी क्वांटिटी आपने मिलाई है उतनी ही क्वांटिटी का पानी आपको ऐड करना पड़ेगा, तभी आप जब एवोपरेट करोगे तो आपको सॉल्ट का कंटेंट वापस दोबारा से रिकवर होगा, दोबारा से मिल जाएगा। Suppose she did not have sufficient quantity of water to dissolve all the salt in the mixture. अब अपन ने उसको तो बता दिया कि आपको क्या करना चाहिए था, ज्यादा पानी लेना चाहिए था। अब मान लीजिए कि उसके पास सफिशिएंट क्वांटिटी ऑफ पानी नहीं है, ठीक है, सो इज देयर सम, तो क्या वो सॉल्ट को उसमें मिक्स कर सकती है, ऐसा पूछा जा रहा है। So is there some way that water could be made to dissolve more salt before the solution gets saturated? मतलब सॉल्यूशन सैचुरेटेड हो उससे पहले ही क्या हम उसमें ज़्यादा सॉल्ट मिक्स कर सकते हैं? तो let us try and help the Paheli out. तो इसके लिए हम एक और एक्टिविटी देखेंगे, that is activity 9। Take some water in a beaker and mix salt in it until it cannot dissolve any more salt. अब आपको एक बीकर लेना है और उसमें आप सॉल्ट को मिक्स करते जाएं। कब तक सॉल्ट को मिक्स करते जाएंगे? जब तक कि उसमें और फर्दर हम सॉल्ट को डिसॉल्व नहीं कर सकते। मतलब कि इतना आपको घोलना है, इतना सॉल्ट डालना है कि जब आप और सॉल्ट डालो तो वो उसमें ना घुले, ठीक है। इतना आपने डाल दिया, आपका सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन गया। This will give you a saturated solution of salt and water. तो इससे आपको क्या मिल जाएगा? एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन मिल जाएगा। क्लियर है? Now add a small quantity of salt to this saturated solution and heat it. ठीक है, अब क्या करोगे? थोड़ा सा और नमक डालोगे और सॉल्ट डालोगे और उसको गर्म कर दोगे। What do you find? गर्म करने से क्या हुआ? What happens to the undissolved salt in the bottom of the beaker? Does it dissolve now? ठीक है, क्या वो डिसॉल्व हो गया? तो देखिए, जैसे ही आपने स्मॉल सैचुरेटेड में, सैचुरेटेड समझ गए ना, जैसे ही सैचुरेटेड सॉल्यूशन में आपने और सॉल्ट डाला तो वो नीचे जम जाएगा। आपने गर्म किया, गर्म करने के बाद आप क्या देखते हो कि यार ये तो घुल गया, पानी तो इसमें नमक के साथ मिल गया। So if yes, can some more salt to be dissolved in this solution by heating it? तो जब हमने और डाला और वो मिल गया तो क्या हीट करने से और मिल सकता है और हम उसमें डाल सकते हैं? So let this hot solution cool. अब ये जो गर्म सॉल्यूशन आपने बनाया था उसको ठंडा होने दीजिए।
Does the salt appear to settle at the bottom of the beaker again? क्या वो जो सॉल्ट है फिर से नीचे मिलना शुरू हो जाता है? This activity suggests that the larger quantity of salt can be dissolved in water on heating. ठीक है, तो आप ये देखते हो कि ये जो सॉल्ट है जो कि आपने घोल दिया, आपने गर्म करके एक्स्ट्रा मिलाया था, वो आपको नीचे मिलना शुरू हो जाएगा। इसका मतलब इस एक्टिविटी से अपन को क्या समझ में आया कि larger quantity of salt can be dissolved in water on heating. मतलब अगर आप हीट करते जाओगे तो आप लार्ज क्वांटिटी को उसमें मिक्स करते जाते हो। So does water dissolve equal amounts of different soluble substances? क्या ये जो वाटर है ये अलग-अलग सब्सटेंसेस को, अ, मिला-, घोल लेता है, चाहे वो सॉल्ट हो या शुगर हो? So take two glasses and pour half a cup of water in each of them. अब आपको क्या करना है, दो ग्लासेस लेना है। चलिए अभी पहले एक कहानी ये समझा दूं कि activity 9 तक हमें क्या समझ में आया और ये जो activity 8 थी उससे हमने क्या समझा। ठीक है, सो activity 8 से हमने ये समझा था कि ये जो पहेली थी उसने, अ, क्या किया था, उसने कम क्वा-, क्वांटिटी गलत ले ली थी। तो अगर आपका ठंडा पानी है और आप उसमें सॉल्ट को घोलना चाहते हो तो आपको क्वांटिटी का ध्यान रखना पड़ेगा। अगर सैचुरेटेड लेवल पर पहुँच गए हैं, सैचुरेटेड मतलब कि पानी का वो लेवल जिसमें कि आप जब सॉल्ट को मिक्स कर रहे थे तो उससे ज़्यादा सॉल्ट जब मिक्स ना हो तो वो सैचुरेटेड लेवल था। तो आपको क्वांटिटी पानी की ज़्यादा लेनी थी तो वो आसानी से घुलता और एवापोरेट होकर आपको दे देता। फिर हमने सोचा कि अगर पानी उसके पास नहीं है और वो सॉल्ट को घोलना है तो कैसे घोलेंगे, तो activity 9 ने हमको बताया कि अगर आप पानी को, पानी में एक्स्ट्रा सॉल्ट घोलना चाहते हैं तो आपको क्या करना होगा, उसे हीटअप करना पड़ेगा। हीटअप करते जाओगे तो वो घुलता जाएगा। समझ में आई बात? अब activity 10 से हम ये समझना चाह रहे हैं कि यहाँ पर अभी तक हमने सिर्फ सॉल्ट को पानी में मिलाया, अब क्या ये जो चीज हो रही है कि आप पानी को गर्म करते जाओ और सब्सटेंस को मिलाते जाओ तो वो उसमें घुलता जाएगा, ये क्या सिर्फ नमक के साथ होता है या दूसरी चीजों के साथ भी हो सकता है? तो इस चीज को समझने के लिए अब हम कर रहे हैं एक्टिविटी नंबर 10। ठीक है, so take two glass and pour half a cup of water in each of them. आपको दो ग्लास लेना है और उसमें इस तरह से हाफ उसमें पानी भर लीजिए। Add a teaspoonful of salt to one glass and stir till the salt dissolve. Go on adding salt 1 teaspoon at a time till the solution saturates. अब आपको क्या करना है, जब तक कि आप सैचुरेशन लेवल पर ना पहुँच जाएँ, मतलब कि पानी के उस लेवल तक, पहले पानी में सॉल्ट को इतना घोलना है कि फर्दर उसमें और सॉल्ट ना घुले, उतना सैचुरेटेड लेवल तक आपको पहुँचना है। ठीक है, record the number of spoons of salt that dissolve in water. ठीक है, now repeat the same activity with sugar. अब आपको क्या करना है, सॉल्ट को भी मिक्स करना है और शुगर को भी मिक्स करना है। मान लीजिए कि number of spoons of substances that dissolve in water, मान लीजिए कि 5, ठीक है, और शुगर को आपने किया तो वो क्या होगा, ठीक है, तो ये अभी आंसर देते हैं। So repeat this with some other substances that are soluble in water.
What do you notice from table? Do you find that water dissolve different substances in different amount? तो क्या हमें ये समझ में आया कि वाटर अलग अलग सब्सटेंसेस को अलग अलग अमाउंट में करता है? तो जब आप ये एक्टिविटी करोगे तो आप ये देखोगे कि शुगर का कंटेंट कम होता है, ठीक है, और जो सॉल्ट है वो ज़्यादा मिल जाता है। So we have discussed a few methods of separating substances. Some of the methods of separation presented in this chapter are also used in science laboratory. We also learned that a solution is prepared by dissolving a substance is liquid. A solution is said to be saturated if it cannot dissolve more than substance in it. Okay, चलिए, तो ये जो activity 10 थी इससे हमें ये समझ में आया कि पानी में अलग-अलग सब्सटेंसेस को, ठीक है, activity 10 से हमें क्या सीखने को मिला, तो इस वाली जो टेबल है इससे हमें ये सीखने को मिला कि पानी जो है वो अलग-अलग सब्सटेंसेस के लिए अलग-अलग क्वांटिटी आपको रखना पड़ती है। तो do you find that water dissolve different substances in different amount? तो जी हाँ, पानी जो है वो अलग-अलग सब्सटेंसेस को अलग-अलग अमाउंट में ही डिसॉल्व करता है। मतलब कि मान लीजिए कि यहाँ पे सॉल्ट जो है वो 5 चम्मच के बाद 5 स्पून आपने सॉल्ट डाला और उसके बाद वो नहीं घुला, तो शुगर का हो सकता है कि 3 चम्मच के बाद ही वो उसमें घुलना कम हो जाए। ऐसा होता है ना, ज-, क्योंकि शुगर जो है वो उसमें, अ, क्रिस्टल उसके ज़्यादा बड़े होते हैं तो कंटेंट उसका ऑटोमेटिकली ज़्यादा होता है। क्लियर है? तो इसका मतलब कि पानी जो है वो हर चीज़ को, या आप ये कह सकते हो कि पानी का जो सैचुरेशन होता है, जो saturated water होता है, वो अलग-अलग सब्सटेंसेस के लिए अलग-अलग होगा। कुछ के लिए जो सब्सटेंस है वो क्या होंगे, वो जल्दी, आ, उनको घोलना बंद कर देगा और कुछ के लिए जल-, आ, के लिए बहुत टाइम बाद। समझ में आई? तो इन एक्टिविटीज़ से आपको बहुत सारी चीज़ें सीखने को मिली। हमने 8 एक्टिविटी करी आज के इस वीडियो लेक्चर में, 9 करी और 10 करी। इन तीनों से आपको जो जो चीज़ें समझ में आई है, I hope आपको ये सब कुछ समझ में आया हो। यहाँ activity 10 के खत्म होने के बाद अब हम एक छोटा सा रिकैप ले लेते हैं कि इस पूरे चैप्टर में मैंने इस चैप्टर में आपको क्या-क्या पढ़ाया। तो hand picking, winnowing, sieving, sedimentation, decantation and filtration, ये सारी चीजें पढ़ी हमने। So are some of the methods of separating substances from their mixture. तो हमने यहाँ पे ये सारी चीजें पढ़ी थी कि ये सारी चीजें होती हैं, ये सारी मेथड्स होती है जिनसे हम मिक्सचर में से सब्सटेंसेस को सेपरेट कर सकते हैं, ये सारी मेथड्स के through. Husk and stones could be separated from grains by hand picking. अब ये जो हैंड पिकिंग मेथड है उसमें आप क्या कर सकते हो, हस्क और जितने भी स्टोन्स हैं वो आप ग्रेन से हैंड पिकिंग मेथड से अलग कर सकते हैं। Husk is separated from heavier seeds of grain by winnowing. अब ये जो हस्क है उसको कैसे आप हटा सकते हो, husk is separated from heavier seeds of grain by winnowing. अब ये जो भी विनोइंग मेथड जिसमें अपन इस तरह से क्या करते हैं, हवा में, सूपे में, किसी बर्तन में इस तरह से जो भी फार्मर्स होते हैं वो अनाज को, ग्रेन को नीचे गिराते हैं, हैवी वाला नीचे गिरता है और जो हल्का होता है वो दूर उड़ के गिर जाता है। So difference in size of particle in a mixture is utilized to separate them by the process of sieving and filtration. अब अगर यहाँ पर साइज आपका लगभग सेम था तो आप विनोइंग और हैंड पिकिंग मेथड कर सकते हो, लेकिन जहाँ पर साइज डिफरेंट हो दोनों सब्सटेंसेस का तो वहाँ आपको क्या करना पड़ेगी, सीविंग की और फिल्ट्रेशन की मेथड करनी पड़ेगी। जैसे कि आपके फ्लोर के अंदर अगर कोई फ्लोर बहुत बारीक होता है, लेकिन अगर आपने बारीक मतलब बहुत छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं व्हीट फ्लोर के, लेकिन अगर उसमें आपके आ, बाकी ग्रेन का कोई सब्सटेंस आ गया, मान लीजिए सीड आ गया, तो उसको हटाने के लिए आप आसानी से क्या कर सकते हो, सीविंग मेथड करोगे, फ्लोर नीचे आ जाएगा और जो भी सारे पार्टिकल है वो ऊपर। फिल्ट्रेशन क्या होता है, लिक्विड में से आपने जैसे चाय की पत्ती को अलग किया, टी लीव्स को अलग किया, तो वो फिल्ट्रेशन की मेथड्स थी, ठीक। So in a mixture of sand and water the heavier sand particle settle down at the bottom of and the water can be separated by the decantation. अब हमने इसके बाद सेडिमेंटेशन और डिकेंटेशन की प्रोसेस पढ़ी, जिसमें हमने आपको बताया कि जब आप सैंड पार्टिकल्स को पानी में मिलाते हो तो सैंड नीचे नीचे की तरफ सेटल डाउन हो जाती है और आपका जो आ, पानी है फिर आप उसमें सैंड को अलग कर सकते हो डिकेंटेशन की प्रोसेस से, ठीक है। Filtration can be used to separate components of a mixture of an insoluble solid and a liquid. Filtration की मदद से आप क्या कर सकते हो, इनसॉल्युबल सॉलिड और लिक्विड को। इनसॉल्युबल सॉलिड मतलब जैसे कि आपके जो सॉलिड पानी में नहीं घुलते हो, जैसे टी लीव्स, और लिक्विड को अलग कर सकते हो। एवोपरेशन पढ़ा उसके बाद हमने अभी, तो एवोपरेशन की मेथड क्या होती है? Evaporation is the process in which a liquid gets converted into vapor and evaporation can be used to separate a solid dissolved in a liquid. जैसे कि आपने किसको किससे डिसॉल्व हटाया था, सॉल्ट एंड वाटर, जिसमें आपने सी वाटर की हेल्प से सॉल्ट को हटाया था। सॉल्ट आपका क्या हो गया, सॉलिड हो गया, और वाटर जो था लिक्विड था जो कि एवोपरेट हुआ और हट गया। तो एवोपरेशन की मेथड होती है। A saturated solution is one in which no more of the substance can be dissolved. उसके बाद हमने saturated solution के बारे में पढ़ा। Saturated solution क्या होता है? More of a substance can be dissolved in a solution by heating it. और अगर substance में किसी चीज को मिलाना है तो आप हीट करते जाओ। जैसे कि आपके घर में बनती होगी गुलाब जामुन, बनती है कि नहीं, है ना। अब इस प्रोसेस में क्या किया जाता है, आपने देखा होगा कि गुलाब जामुन की जो चाशनी होती है उसमें शक्कर को मिलाया जाता है। अब पानी तो कम होता है लेकिन आप उसमें और ज्यादा शक्कर को ऐड करते जाते हो, ठीक है। तो यही प्रोसेस में क्या होता है कि आप हीट कर रहे हो और आप उस क्वांटिटी में, उस लिक्विड की क्वांटिटी में ज्यादा quantity of substance that is sugar को ऐड करवाते जा रहे हो। तो हीट करने पे क्या होता है, क्वांटिटी चाहे कुछ भी हो, आप पर्टिकुलर सब्सटेंस की क्वांटिटी को बढ़ाते जाओगे और वो ऐड होता जाएगा। That means more of a substance can be dissolved in our solution by heating it. ये पॉइंट को याद रखना है। So water dissolves different amount of soluble substance in it. That means कि जो पानी है ना आपका, वो अलग-अलग सब्सटेंसेस को अलग-अलग क्वांटिटी में अपने अंदर डिसॉल्व करता है, जिसका हमने एग्जाम्पल देखा सॉल्ट के साथ और किसके साथ, शुगर के साथ, जहां शुगर सॉल्ट की 5 spoon half cup of water में घुल जा रही थी, लेकिन टीस्पून ऑफ शुगर को उस हाफ कप ऑफ वाटर में नहीं डिसॉल्व करवा पा रहे थे। तो ये क्या है, पानी की प्रॉपर्टी है जो कि अलग-अलग सब्सटेंसेस को अलग-अलग अमाउंट में अपने अंदर घुम-, घोल लेता है। तो इस पूरे चैप्टर से हमने बहुत सारी चीजें सीखी, जिसमें हमने देखा different method of separation with evaporation, condensation and saturated solution क्या होता है। इन सब चीजों के बारे में हमने चैप्टर नंबर 5 में पढ़ा और आई होप आपको ये चैप्टर पूरा क्लियर हुआ होगा। अब मेरा जो नेक्स्ट वीडियो होगा वो बेस्ड होगा एनसीईआरटी सॉल्यूशन पर, तो वो उसे देखिएगा, उसे देखिएगा जरूर, देखना भूलिएगा मत, बिकॉज सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने उसमें कवर किए हुए होंगे जो कि आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्लियर है? तो हमने जो प्रीवियस चैप्टर्स और जो प्रीवियस टॉपिक इस चैप्टर, चैप्टर नंबर 5 के ऑलरेडी कंप्लीट किए हुए हैं, आप वो कैसे देख सकते हैं? तो आप देख सकते हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर जाकर के भी, या फिर आप ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, दैट इज Magnet Brains. जैसे ही आप इस साइट पर जाते हैं तो आपको सबसे पहले अपनी क्लास को सिलेक्ट करना है, दैट इज class 6। जैसे ही क्लास सेलेक्ट हो जाएगी तो आप देखेंगे कि एक स्क्रीन ओपन है जिसमें आपको हर सब्जेक्ट के डिफरेंट फोल्डर्स दिख रहे हैं। जो भी पढ़ना है उस पर वॉच नाउ करें। For example science by Surabhi Tiwari पर आप वॉच नाउ कर दें। वॉच नाउ करते साथ ही एक और स्क्रीन ओपन हो जाएगी जिसमें नीचे की तरफ सारे चैप्टर्स हैं, उन चैप्टर्स का एक एक टॉपिक, सब topic, solution, everything is there. Just आपको क्लिक करना है। क्लिक करते साथ ही आपको इस तरह से एक वीडियो दिखेगा। इस वीडियो को शुरुआत से अंत तक, दैट मीन स्टार्टिंग से लास्ट तक जरूर देखना है, तभी आपको टॉपिक क्लियर होगा। जब आप वीडियो देखें, आपको पसंद आए तो जरूर लाइक करिए, कमेंट करके हमें बताइए। अब हो सकता है कि अभी जो कुछ स्टूडेंट्स देख रहे हैं उनमें से कुछ बच्चे हिंदी मीडियम से हैं, तो हमारे पास Magnet Brains पर अब आ चुका है Magnet Brains हिंदी मीडियम, जहां पर हम हिंदी मीडियम के सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाते हैं विद कंप्लीट चैप्टर सॉल्यूशन, वो भी 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। वेल, सिर्फ Hindi medium and state boards ही नहीं, यहाँ पर आपको मिलेगा 100% free quality education with best teachers, that is from kindergarten to class 12th, as well as आपको बहुत सारे राइटर्स के बुक का सॉल्यूशन मिलता है, प्लस आपको एनटीएससी ओलंपियाड जैसे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की क्लासेस भी मिलती है, सब कुछ 100% फ्री ऑफ कॉस्ट। तो जब इतनी सारी चीजें मिल रही है तो आपको क्या करना है, आपको सिर्फ करना है like, share and subscribe, because subscribe करने से जो भी रिसेंट अपडेट होती है related to subject, related to chapters, सब कुछ हम, हम तक तुरंत पहुंच जाती है। अब हम मिलेंगे इसी चैप्टर के सॉल्यूशन वीडियो के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए stay happy, stay healthy, thank you so much.